गुड इवनिंग। पिछले क्लास में हम लोग मानव शास्त्र की प्रकृति के बारे में जानकारी लिए थे। आज हम लोग का टॉपिक्स है मानव शास्त्र के अध्ययन का उद्देश्य एवं उपयोगिता। जैसा कि हम जानते हैं कि मानव शास्त्र में मानव का समग्र अध्ययन किया जाता है, तो मानव का समग्र अध्ययन, समग्र अध्ययन का सेंस कि मानव का शारीरिक अध्ययन, मानव का सामाजिक सांस्कृतिक अध्ययन, आर्थिक राजनीतिक रूप से अध्ययन। तो मानव शास्त्र में मनुष्य को दो पक्ष के रूप में हम देख सकते हैं। एक मनुष्य को जैविकीय प्राणी के रूप में देखते हैं, एक मनुष्य को एक सांस्कृतिक प्राणी के रूप में देखते हैं। जब हम मनुष्य को जैविकीय प्राणी या शारीरिक प्राणी के रूप में देखते हैं तो मनुष्य के शरीर का अध्ययन करते हैं, उसके उत्पत्ति उद्विकास का अध्ययन करते हैं। जब इसको हम सांस्कृतिक प्राणी के रूप में देखते हैं तो मनुष्य के समाज, संस्कृति, रीति रिवाज, परंपरा, विवाह, परिवार आदि का अध्ययन करते हैं। यानी मानव शास्त्र में मनुष्य का समग्र अध्ययन है। अब समग्र अध्ययन है यानी मानव के बारे में हम संपूर्ण जानकारी लेते हैं। तो हमारा टॉपिक्स है कि मानव शास्त्र के अध्ययन का उद्देश्य क्या है। उद्देश्य सबसे पहला बनता है कि मनुष्य के बारे में समग्र जानकारी लेना कि मनुष्य कौन है, कहाँ से आया, कब आया, प्राणी जगत में इसका स्थान क्या है। तो वो पहला पॉइंट हम बनाए कि मानव के बारे में, मानव के बारे में समग्र जानकारी प्राप्त करना इसका उद्देश्य है। मानव का व्यवहार, मानव की संस्कृति। अब संस्कृति एक बड़ा वर्ड है जिसमें रीति रिवाज, पर्व त्यौहार, धर्म, जादू सब आ जाएगा। तो मानव का रीति रिवाज, संस्कृति के बारे में हम जानकारी लेते हैं। विकास से संबंधित बात का जानकारी, मानव कल्याण से संबंधित जानकारी, मानव समस्याओं की जानकारी और उसके बाद उसका समाधान का एनालिसिस करते हैं। सामाजिक सांस्कृतिक पुनर्निर्माण का आयोजन करते हैं कि जो सोशियो कल्चरल रिफॉर्म्स है उसको हम देखते हैं, प्लानिंग करते हैं। विभिन्न समाज का, आदिम समाज, ग्रामीण समाज, शहरी समाज, का अध्ययन करके एक दूसरे से तुलना करते हैं और तुलनात्मक अध्ययन से हमें कुछ ज्ञान प्राप्त होता है, उसके रीति रिवाज से संबंधित या उत्पत्ति से संबंधित हम जानकारी लेते हैं। मानव और प्रकृति के बीच, पर्यावरण के बीच जो संबंध है, क्योंकि मानव जो है पर्यावरण पर डिपेंडेंट होता है, मानव पर्यावरण का संबंध है और पर्यावरण के आधार पर ही मानव जो है कई प्रजाति में विभक्त है। तो मानव का प्रकृति से, पर्यावरण से क्या संबंध है, इसका जानकारी प्राप्त करना इस विषय का प्रमुख उद्देश्य है। बाद बाकी इसका डिटेल हम पीडीएफ में आपको दिए हैं तो उसको देखेंगे। तो ये टेल क्वेश्चन के रूप में होगा, पूरा फुल क्वेश्चन नहीं होगा, परिभाषा पूछेगा, उद्देश्य, उपयोगिता पूछेगा। उपयोगिता के बारे में हम भी हम जानते हैं। तो इस विषय का अध्ययन का उपयोग कई सेक्टर में है। जैसे हम प्रशासन को लेते हैं तो एडमिनिस्ट्रेशन में, चाहे वो आज़ादी के पहले हो अंग्रेज के द्वारा या आज़ादी के बाद हो, हम किसी भी क्षेत्र के प्रशासन में या जनजातीय प्रशासन के क्षेत्र में हम वहाँ के समाज का, संस्कृति का अध्ययन करके प्रशासन को सुचारू रूप से चलाते हैं। यानी मानव शास्त्र का अध्ययन का उपयोग जो है प्रशासनिक कार्यों में होता है। औद्योगिक संबंध के निर्धारण में, निर्माण में, बनाने में, इंडस्ट्रियल रिलेशन में मजदूर मैनेजमेंट है। औद्योगिक क्रांति में इसका विकास हुआ कि जब उद्योग जो है रुग्ण होने लगे तो मानव शास्त्री को अध्ययन करने के लिए लाया गया, तो पाया गया कि जिस उद्योग में एक मेयो का अपना रिपोर्ट है, तो मेयो ने रिपोर्ट दिया था कि जिस उद्योग में मेल फीमेल काम करते हैं तो उसमें उत्पादन बढ़ जाता है। उन्होंने बताया कि किसी भी उद्योग में उत्पादन में गिरावट जो होता है उसका कारण मानसिक थकान है। मानसिक थकान के कारण औद्योगिक थकान है, यानी उसका साइकोलॉजी जो कर्मचारी का है, कर्मियों का है, उसको समझने की ज़रूरत है। इसलिए जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं वो कर्मचारियों को कुछ बेनिफिट देते हैं, कुछ फैसिलिटी देते हैं, जिससे उनका उद्योग जो है आगे बढ़ता है। यानी औद्योगिक संबंध को सुधारने में, जैसा कि औद्योगिक क्रांति के दौरान हुआ, ये मानव शास्त्र की भूमिका है। युद्ध के क्षेत्र में यदि हम जाएं, चाहे वह द्वितीय विश्व युद्ध हो, उत्तर कोरिया दक्षिण कोरिया का युद्ध हो, मानव शास्त्र की भूमिका सराहनीय रही है। मानव शास्त्री सैनिकों के मनोबल को बढ़ाने का काम करते हैं। बेनेडिक्ट्स नामक मानव शास्त्री ने जापान के पॉपुलेशन का अध्ययन करके राष्ट्रवाद के बारे में जाना और तब जाके जापान पर आक्रमण हुआ। यानी औद्योगिक युद्ध के क्षेत्र में मानव शास्त्र का अध्ययन एक भूमिका अदा करता है। उसी प्रकार किसी भी समस्या के बारे में जानकारी प्राप्त करना और उस जानकारी को प्राप्त करके उस समस्या का समाधान करना इस विषय का मुख्य उपयोगिता है। यदि हम विकास कार्यक्रम बनाते हैं, सरकार के द्वारा कई विकास कार्यक्रम चलाए जाते हैं, तो उस विकास कार्यक्रम में ये ध्यान दिया जाता है कि जो आदि समाज हैं, जनजाति हैं, उनके रीति रिवाज पर कोई असर ना पड़े, उनमें विद्रोह की भावना ना हो, तो विकास कार्यक्रम बनाने में, कल्याण कार्यक्रम बनाने में या वन पर्यावरण विभाग द्वारा, कृषि विभाग द्वारा स्वास्थ्य कार्यक्रम चलाने में इस विषय का अध्ययन उपयोगी होता है। उसी प्रकार हमारे कई सामाजिक समस्या हैं विश्व स्तर पर, प्रजातिवाद, जातिवाद, संप्रदायवाद, उग्रवाद, आतंकवाद, नक्सलवाद, क्षेत्रवाद, भाषावाद। तो जितना समस्या है वो सामाजिक समस्या है और भाषा के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर, जाति के आधार पर भेदभाव होता है। तो उस समस्या से निपटने के लिए हम मानव शास्त्र के अध्ययन का उपयोग करते हैं। मानव शास्त्र का ज्ञान हमें बताता है कि ये जो है मनुष्य सभी होमोसेपियंस के संतान हैं और वो ज्योग्राफिकल चेंजिंग के कारण अलग-अलग प्रजाति में बदल गए हैं, रंग रूप अलग-अलग हो गए हैं, इसलिए एक्सप्लॉयटेशन जो है रंग के आधार पर या जाति के आधार पर करना उचित नहीं है। ये ज्ञान हमको मानव शास्त्र के अध्ययन से ही प्राप्त होता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि मानव शास्त्र की उपयोगिता हमारे व्यवहारिक जीवन में है, कई सेक्टर में है, चाहे हम सामाजिक समस्या को लें, चाहे हम युद्ध का क्षेत्र लें, चाहे औद्योगिक संबंध लें, चाहे सरकार द्वारा विकास कार्यक्रम बनाया जाए या किसी समस्या के, सामाजिक समस्या के समाधान के क्षेत्र में इसकी महत्ता जो है देखने को मिलती है। इस प्रकार मानव शास्त्र एक ऐसा विषय है जो मनुष्य के समग्र अध्ययन करके समस्या के समाधान में, विकास कार्यक्रम में एक प्रमुख भूमिका के रूप में है। तो प्रश्न का नेचर होगा कि मानव शास्त्र क्या है या मानव शास्त्र की परिभाषा दें। कृषक समाजों में इसकी उपयोगिता की चर्चा करें या जनजातीय समाजों में इसकी उपयोगिता की चर्चा करें या सीधे मानव शास्त्र की उपयोगिता को लिखें। तो किसी भी रूप में हो, फॉर्मेट आपका ये है, क्वेश्चन आप बना सकते हैं आंसर। तो अगले क्लास में हम अगला टॉपिक कर लेंगे। आप इस क्वेश्चन को तब तक लिखिएगा कि मानव शास्त्र की परिभाषा दें, इसकी उपयोगिता की चर्चा करें। जय हिंद।